हेलो बच्चों, आपको थंबनेल देखकर तो पता चल ही गया होगा कि आज हम लोग क्या बात करने वाले हैं। बिल्कुल सही बच्चों, एक महीने में, जी हाँ, एक महीने में कम समय में आप अच्छे नंबर कैसे लाएं। जो भी मैं टिप्स बता रहा हूं आपको, यदि आप उन पूरे टिप्स को फॉलो करते हो तो एक महीने के अंदर कम समय में आप 90% ला सकते हैं। यदि इसमें आप कुछ भी परसेंट थोड़ा कम मेहनत भी करते हैं तो आपका 80 से 90% गारंटी है कि आप ला पाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि इसके लिए आपको क्या करना होगा, कम समय में ऐसे कौन-कौन से प्रश्न पढ़ें, क्या पढ़ें जिससे आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं, हम लोग bluprint पे बात करने वाले हैं आज। तो bluprint है आपका 2020-21, यही है आपका 2022 का भी, ठीक है, कोई दूसरा नहीं है कि अलग से, ये पुराना bluprint नहीं, यही bluprint आपका 22 का भी है। यदि हम इस सब्जेक्ट के लिए बात करें, पूर्णांक की बात करें, तो आप देखेंगे यहाँ पे पूर्णांक 75 है। सब्जेक्ट क्या है आपका, विज्ञान है, और समय होगा 3 घंटा। यदि 75 नंबर का आपका थ्योरी एग्जाम होने वाला है तो 25 नंबर कहाँ गए, तो ये 25 नंबर आपको प्रैक्टिकल मार्क्स से मिलेंगे। 25 नंबर तो आपको अच्छे मिल जाएंगे, आपके स्कूल से मिल जाएंगे, लेकिन 75 नंबर में आपको स्ट्रेटजी लगाना है, दिमाग लगाना है, चालाकी लगाना है कि आपको अच्छे नंबर लाना है। तो इसके लिए क्या करना होगा और कैसा प्रश्न आएंगे, इन पर चर्चा करते हैं। तो देखो, इस पर हम लोग चर्चा करें कठिनाई स्तर पर। तो कठिनाई स्तर है आपका, पहला है सरल, जो सिंपल प्रश्न होंगे वह 30% आएंगे, और जो औसत होंगे, बीच का होगा, मीडियम होगा, एवरेज, यह 50% प्रश्न आएंगे। और कठिन की बात करें तो कठिन आएगा आपका 20%, ठीक है। तो ये हो जाएंगे तीन स्तर में आपके प्रश्न आने वाले हैं, सरल, औसत और कठिन। इन तीन स्तर में प्रश्न पूछे जाएंगे आपके। अब ऐसा स्तर करने का उद्देश्य क्या है, बोर्ड का क्या रीज़न है कि ऐसा स्तर बनाया है, तो देखो यहाँ पे है उद्देश्य ज्ञान, आप में ज्ञान हो जाए, इसलिए यहाँ से 25 नंबर के क्वेश्चन आएंगे। दूसरा, अवबोध के लिए 30 नंबर के प्रश्न आएंगे, अनुप्रयोग के लिए 12 नंबर के प्रश्न आएंगे, और कौशल विकास के लिए आपका 8 नंबर का प्रश्न आएगा। इस प्रकार टोटल 75 नंबर के प्रश्न आने वाले हैं आपके बोर्ड एग्जाम में। तो चलिए हम बात करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से प्रश्नों को आप लोग तैयारी करें जिससे आप अच्छे मार्क्स ला पाएंगे, अच्छे नंबर ला पाएंगे, 80 से 90% आपका बन सके एक महीने के समय में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। यहाँ पे आपका पहला इकाई की हम लोग बात करें, इकाई 1 की बात करें, ठीक है, तो आपका यहाँ पे इकाई 1 आ जाता है। देखिए हम लोग इकाई 1 की बात करें तो इकाई 1 में आपका यहाँ पे 2 चैप्टर आ जाता है, अम्ल, क्षार एवं लवण और तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण। ये दो चैप्टर, दो अध्याय को मिला करके आपका एक इकाई बना है, एक यूनिट बना है। यहाँ पे टोटल आपका 8 नंबर के प्रश्न आएंगे। टोटल कितने आएंगे, 8 नंबर के प्रश्न आएंगे, जिसमें 1 नंबर वाले 2 प्रश्न होंगे और 2 नंबर वाले 1 प्रश्न होंगे। कैसे पता चल रहा है, तो ये देखिए यहाँ पे आपका दिया हुआ है, ये 8 नंबर का प्रश्न है, 1 नंबर वाले 2 प्रश्न और 2 नंबर वाले 1 प्रश्न, साथ ही 4 नंबर वाला भी एक प्रश्न आएगा। तो आप यहाँ पे टोटल करेंगे तो देखिए 4 नंबर का एक प्रश्न, दो दो नंबर वाले भी एक प्रश्न आएंगे, ठीक है। तो चार और दो छः हो गया, और आप देखेंगे कि एक अंक वाला जो है वह दो प्रश्न है तो दो हो गया, तो टोटल कितने हो गए आपके आठ नंबर हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बड़े प्रश्न नहीं पढ़ने, जैसे ये छः नंबर का प्रश्न हो गया तो ऐसे क्वेश्चन नहीं पढ़ना है आपको, आठ नंबर का प्रश्न हो गया तो ऐसे प्रश्नों पे आपको ध्यान नहीं देना, तो आपका समय का बचत हुआ और कम मेहनत हुआ, ठीक है। इसी तरह हम लोग यूनिट टू की बात करें, इकाई दो, ठीक है, धातु एवं धातु कर्म की बात करें, ठीक है, और अधातुओं का रसायन। यूनिट टू में आपका यहाँ पे दो चैप्टर को रखा गया, पहला चैप्टर है धातु एवं धातु कर्म और दूसरा चैप्टर है अधातुओं का रसायन। यहाँ से भी आपका आठ नंबर का प्रश्न आने वाला है। यहाँ से एक नंबर वाला दो प्रश्न आएगा और छः नंबर वाला एक प्रश्न आएगा, ठीक है। छः नंबर वाला एक प्रश्न आएगा और एक नंबर वाला दो प्रश्न, तो छः प्लस दो बराबर कितना हो गया आपका आठ नंबर हो गया, ठीक है। इस प्रकार से आपका क्वेश्चन आएगा।
यदि अभी तक हमने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। बेल आइकन को दबाना और सब्सक्राइब करना बहुत महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है कि जैसे ये bluprint कंप्लीट होगा आपको मैं उन Important Question को यहाँ पे अपलोड करूँगा जो क्वेश्चन एग्जाम में आने की चांसेस 90% है, ठीक है। 90% जिन प्रश्नों के आने के चांसेस है उन क्वेश्चन को मैं इस साइड, साइड में भी अपलोड करूंगा, तो आपको सब्सक्राइब करना अति महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए
यूनिट तीन की बात करें हम लोग, ठीक है, चलिए देखते हैं यूनिट तीन की बात करते हैं। तो यूनिट तीन में आपका दैनिक जीवन में रसायन और हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न, ये भी रसायन के चैप्टर से दो अध्याय को मिला करके आपका एक यूनिट बना, एक दैनिक जीवन में रसायन, दूसरा हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न से। यहाँ से भी आपके आठ नंबर के ही प्रश्न बनने वाले हैं। यहाँ पे एक नंबर वाले दो प्रश्न बनेंगे, दो नंबर वाला एक प्रश्न बनेगा और चार नंबर वाला एक प्रश्न बनेगा। इस प्रकार आठ नंबर के होते हैं। तो यहाँ पे भी आपको क्या करना है, इन बड़े प्रश्नों का तैयारी नहीं करना है, ठीक है। और जो बीच में था आपका सेकेंड यूनिट, यहाँ पे जो बड़ा क्वेश्चन पूछा था, यहाँ पे मीडियम साइज के क्वेश्चनों का आपको तैयारी नहीं करना है। तो इस प्रकार से आप अपना स्ट्रेटेजी लगा सकते हो, अपना दिमाग लगा सकते हो, ठीक है। अब इस पीडीएफ को यदि आप पाना चाहते हो कि bluprint हम कहाँ से लोड करें, तो हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप इसको पूरे लोड कर सकते हैं या आप आराम से बारीकी से पूरे को नोट कर सकते हैं, अपने कॉपी में bluprint को बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब बात करते हैं यूनिट फोर की बात करें तो यूनिट फोर भी आपके दो चैप्टर को मिला करके बनाया गया। देखो, पहला है ऊष्मा एवं ताप, दूसरा है ऊर्जा स्वरूप एवं स्रोत। तो इन इस यूनिट से भी आपका सात नंबर का क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। अब सात नंबर में कौन कौन सा आएगा, तो एक नंबर का दो प्रश्न आएगा, दो नंबर का एक प्रश्न आएगा और तीन नंबर का एक प्रश्न आएगा। तो टोटल हो जाते हैं आपके सात नंबर, तीन नंबर, दो नंबर और एक नंबर मिला करके आपके सात नंबर के कुल प्रश्न आने वाले हैं।
चलिए अगले चैप्टर की हम लोग बात करें, अगले यूनिट की बात करें तो यहाँ पे आपका आता है यूनिट फाइव। यूनिट फाइव क्या है आपका? तो प्रकाश परावर्तन एवं अपवर्तन और समतल सतह से एवं गोलीय सतह से, ठीक है। तो यहाँ से टोटल आपके दस नंबर के प्रश्न आने वाले हैं। दस नंबर में एक नंबर वाले दो प्रश्न आएंगे, तीन नंबर वाला एक प्रश्न आएगा और पाँच नंबर वाला एक प्रश्न आएगा। तो इस प्रकार से टोटल दस नंबर के हो जाएंगे आपके पाँच, तीन और दो, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आएंगे। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं और बात करते हैं यूनिट छः की, ठीक है। इकाई छः की बात करें तो यहाँ से कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं। इकाई छः विद्युत धारा एवं परिपथ और विद्युत के चुंबकीय प्रभाव, इन दो चैप्टर से नौ नंबर के प्रश्न आएंगे। नौ नंबर, एक नंबर वाले आपका एक क्वेश्चन होगा, तीन नंबर वाला एक क्वेश्चन होगा और पाँच नंबर वाला एक क्वेश्चन होगा। तो टोटल हो जाता है आपका कितना, नौ नंबर हो जाता है। पाँच, तीन, आठ और एक, नौ नंबर के प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। अगले यूनिट की बात करें हम लोग, यूनिट सेवन की बात करें, इकाई सात की बात करें तो जीवों का विकास, आनुवंशिकी, जनक के संतानों तक, ठीक है। तो यहाँ से भी आपका आएगा आठ नंबर का प्रश्न आएगा। यहाँ पे आपका एक नंबर का एक प्रश्न आएगा, तीन नंबर का एक प्रश्न आएगा और चार नंबर का एक प्रश्न आएगा। इस प्रकार से टोटल आपके हो जाएंगे कितने, चलिए यहाँ पे काउंट करते हैं, चार, तीन और एक, आठ नंबर कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अब हम लोग अगले यूनिट की बात करें तो आप अगला यूनिट देखेंगे कि जैविक प्रक्रिया। जैविक प्रक्रियाएं से सबसे ज़्यादा नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं, तेरह नंबर। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। एक नंबर का एक क्वेश्चन आएगा, दो नंबर का एक क्वेश्चन आएगा, चार नंबर का एक क्वेश्चन आएगा और यहाँ पे आपका पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से सबसे ज़्यादा नंबर से यहाँ से क्वेश्चन आने वाले, यहाँ पे आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। अगला हम लोग चैप्टर देखें, अगला यूनिट की बात करें तो अगला यूनिट है आपका हमारा पर्यावरण। यहाँ से चार नंबर के प्रश्न आने वाले हैं। यहाँ से आपके एक नंबर के दो प्रश्न आएंगे, दो नंबर के एक प्रश्न आएंगे, ठीक है। इस प्रकार से आपका हो जाता है क्या, टोटल चार नंबर हो जाता है। एक नंबर के दो प्रश्न तो दो हो गया और दो नंबर के एक प्रश्न, ठीक है। तो ये हो जाएगा टोटल चार नंबर का हो जाएगा। तो इस प्रकार से पूरी तरीके से bluprint को आपके सामने प्रस्तुत किया गया है, समझाया गया है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें ताकि वो भी अच्छे पढ़ाई कर सकें, अच्छे नंबर ला सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।